हाय फ्रेंड्स, मैं आपकी पूजा, Pooja ki rasoighar में आपका स्वागत है। आजकल सभी व्यक्ति हड्डी के दर्द से परेशान हैं। बच्चे हो या बूढ़े, सभी के कमर में दर्द, कंधों में दर्द, घुटनों में दर्द होने लगा है। पहले ये सब बीमारियां 50 से 60 साल में होती थी, अब छोटे-छोटे बच्चों को भी होने लगी है। किसी के कमर में दर्द होने लगता है तो किसी के कंधे में। मैं आपको ऐसा ऑयल बताऊंगी इससे किसी भी तरह का दर्द हो चुटकियों में गायब हो जाता है घर के सामान से। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आप देख सकते हैं मैंने कुछ सामान लिया है, यह सभी के किचन में मिल जाता है। यह जड़ी बूटी है, इसके बारे में मैं आगे वीडियो में आपको बताऊंगी कि यह कहाँ मिलता है और किस तरह से इसे बनाना है। आप पूरा वीडियो देखें बिना स्किप किए, तभी आपको समझ में आएगा। ये ऑयल बहुत ही पावरफुल होता है, एक बार आप बना लेंगे इसे ज़्यादा दिन तक आप यूज़ कर सकते हैं। ये ऑयल ख़राब भी नहीं होता है। यहाँ तक कि इस ऑयल की यह खासियत है, टूटी हुई हड्डी तक जोड़ देता है। अब देख लेते हैं ये क्या है। लौंग मैंने लिया है 4 से 5, और ये मेथी है। मेथी भी सभी के किचन में मिल जाती है। ये अजवाइन है, सब मैंने एक एक चम्मच ले रखा है। यह जड़ी बूटी है, यह आसपास आपके मिल जाएगी। मैं इसका नाम आगे वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। इसे बहुत ही अच्छा तेल बनता है और इससे यह होता है कि आपकी टूटी हुई हड्डी तक जोड़ देता है। पैर में मोच लगा हो तो या तेल लगाएंगे, इससे भी यह सही हो जाता है। ये बहुत ही अच्छा काम करता है। ये लहसुन है, लहसुन सभी के किचन में मिल जाता है। लहसुन भी 5 से 6 लहसुन आपको काटना है। इसमें मैं आगे वीडियो में आपको बताने वाली हूँ इसे कैसे बनाना है, कैसे यूज़ करना है। वीडियो पूरा देखें। यह सरसों का तेल है, मैंने एक कटोरी सरसों का तेल लिया है। आपको जितना बनाना है ऑयल उतना आप तेल ले सकते हैं। मैंने एक कटोरी लिया है और सरसों का तेल ही लेना है क्योंकि यह बहुत ही फ़ायदेमंद होता है हड्डियों के लिए और मालिश के लिए। पहले ज़माने में दादी नानी इसी का प्रयोग करती थी। यह बहुत ही फ़ायदेमंद तेल होता है। यह तेल एक बार आप बना लेंगे तो आप कभी भी कहीं भी दर्द हो आप आसानी से लगा सकते हैं। देखिए मैंने लहसुन छीलना शुरू कर दिया है। पहले लहसुन छील लेना है। मैंने 5 से 6 लहसुन छील लिए हैं। देखिए लहसुन छिल चुका है, आप देख सकते हैं। अब इसे क्या करना है मैं बताती हूँ। इस तरह से लहसुन को ले लेना है और जो जड़ी बूटी को मैंने थोड़ा-थोड़ा छोटा-छोटा कर दिया है उसे भी डाल देना है। इसे कूट लेना है। कूटने से सारा असर तेल में आ जाएगा। देखिए इस तरह से आप कोई भी कूटने वाला ले लें और इसे आसानी से कूट लें। देखिए सभी मैंने इसमें डाल दिया है लहसुन और जड़ी बूटी। जड़ी बूटी का नाम क्या है मैं आगे वीडियो में आपको बताऊंगी, क्योंकि ये आपके घर के आसपास ही मिल जाएगा बहुत ही आसानी से। ये ऑयल बहुत ही अच्छा है, मैं इसी तरह तारीफ़ नहीं कर रही हूँ, मैं आजमा चुकी हूँ। आप भी एक बार ट्राई करेंगे तो आपको विश्वास हो जाएगा। बच्चे स्कूल से आते हैं, भारी भारी बैग रहता है, उनके कंधे भी दर्द होने लगते हैं, उसमें भी आप इसे लगा सकते हैं। कंधे दर्द, पीठ दर्द, कहीं भी कहीं भी दर्द हो आप इसे लगा सकते हैं। देखिए मैंने इसे कूट लिया है, इस तरह से कूट लेना है।
यहाँ तक कि टूटी हड्डी, पैर का मोच, हड्डी में यानी कहीं भी दर्द हो, ये बहुत ही अच्छा तेल होता है। देखिए मैंने सभी पेड़ पौधा लगा रखा है, मैं अपने छत पे आ गई हूँ। मैं आपको दिखाती हूँ यह जड़ी बूटी कैसी दिखती है और कहाँ मिलती है। देखिए
आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा इसका नाम, इस नाम से भी जाना जाता है, हड्डी जोड़ के नाम से भी जाना जाता है, या पौधा कई नाम से जाना जाता है, या आसपास भी मिल जाता है, ऑनलाइन से भी मिल जाता है।
यानी टूटी भी हड्डी होती है तो उसे जोड़ देता है, पैर में मोच हो वह भी सही हो जाता है, शरीर में कहीं दर्द हो हड्डी का वो बहुत ही आसानी से सही कर देता है। यही पौधा है, इसका नाम आपने देख लिया, हड्डी जोड़ इसका नाम है। बहुत ही आसानी से मिल जाता है। अगर आपको कहीं ना मिले
या जड़ी बूटी का पौधा आसपास ना मिले तो अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा।
पे ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। देखिए आप पहचान लीजिए यही पौधा है, इसका नाम भी मैंने बता दिया है। इसे थोड़ा सा तोड़ के जैसे मैंने आपको दिखाया कूट लेना है और फिर इसे कैसे इस्तेमाल करना है मैं आगे वीडियो में आपको बता रही हूँ। देखिए मैंने पैन चढ़ा दिया है, इसमें ऑयल डाल रखा है, थोड़ा ऑयल और डालेंगे यानी सरसों का तेल। देखिए मैंने सरसों का तेल लिया है। सरसों का तेल बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, कहीं भी दर्द हो उसके लिए। यह वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो मेरे चैनल को Subscribe करें। Subscribe के नीचे घंटी है यानी बेल आइकन, उसे ज़रूर दबाएँ ताकि आपको नया नया वीडियो देखने को मिले। मेरे चैनल पर वेज नॉन वेज दोनों रेसिपी है खाने की और सफाई पे अनेक वीडियो है और kitchen tips ढेर सारी आप मेरे चैनल पे आके देख सकते हैं। देखिए मैंने मेथी डाल दिया है, लौंग मैं अभी नहीं डालूंगी क्योंकि लौंग उड़ने लगता है तेल में, पटपट करने लगेगा। लौंग को सबसे आखिरी में डालना है, पहले मेथी डाल देना है। मेथी हो जाता है तब थोड़ा अजवाइन डाल देते हैं। देखिए मैंने अजवाइन भी डाल दिया। पहले ज़माने में यही चीज़ लगाया जाता था, बाहर की दवाई नहीं खाना पड़ता था और ना ही स्प्रे वगैरह लगाना पड़ता था। अब किसी को भी कहीं भी दर्द होता है तो कहते हैं दवाई खा लो। दवाई खाने पे सही तो हो जाता है लेकिन दूसरी चीज़ ख़राब हो जाती है। दवा नुकसान भी करती है, फ़ायदे की बजाय ज़्यादातर नुकसान ही करती है। लेकिन पहले ज़माने के ये सब नुस्खे नुकसान नहीं करते थे, फ़ायदा ही करते थे। अब इसे लो फ्लेम पे पका लेना है। देखिए इस तरह से चलाते हुए लो फ्लेम पे ही पकाना है ताकि यह जले नहीं, धीमे धीमे इसका सारा अरक तेल में आ जाए। अब इसमें लौंग भी डाल देते हैं। गैस की फ्लेम एकदम लो मैंने कर दी है। लो टू मीडियम पे ऑयल मैंने पकाया है, आप देख सकते हैं ऑयल अभी बहुत गर्म है। इसमें दो चीज़ और पड़ेगी, आगे वीडियो में मैं बताने वाली हूँ। देखिए कलर चेंज हो चुका है, अब लहसुन वगैरह लाल हो चुके हैं। अब गैस को बंद कर देना है।
अब गैस बंद कर देते हैं, इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं, क्योंकि आजकल औरतें काम करती हैं तो कलाई में दर्द, कमर की पीठ में दर्द होने लगता है। यह ऑयल लगाने पे सब दर्द सही हो जाएगा। एक चम्मच हल्दी में डाल रही हूँ। हल्दी डालने से भी दर्द को खींच लेता है। यह बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। हल्दी किसी भी दर्द को तुरंत सही कर देता है। आप देख सकते हैं यह हो चुका है। यह ठंडा हो जाएगा। देखिए यह ठंडा हो चुका है। अब इसे किसी कटोरी में या किसी बर्तन में छान लेते हैं। आप स्टील की ही छन्नी लीजिएगा कि ताकि गर्म हो तो स्टील की छन्नी गलती नहीं है, प्लास्टिक की छन्नी गल जाती है। हल्का ही गर्म रहना चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं रहना चाहिए। देखिए अब इसे इस तरह से छान लेना है। किसी भी बोतल में या शीशी में आप भर के रख सकते हैं। ये ख़राब बिल्कुल नहीं होता है, जितने दिन चाहें उतने दिन आप रख सकते हैं। इसके अनेक फ़ायदे हैं, हम गिना नहीं सकते हैं कि इस पौधे के कितने फ़ायदे। आप देख सकते हैं सामने ही है आपके हड्डी जोड़ के नाम से इस पौधे को पहचाना जाता है। अगर आपके पास ये नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इस तरह से भी बना सकते हैं, बिना जड़ी बूटी के भी बना सकते हैं और जड़ी बूटी के भी बना सकते हैं, लेकिन जड़ी बूटी डालने से बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अब इसमें कपूर डालना है, एक कपूर। देखिए ये पूजा वाला ही कपूर है। इससे चाहे जितना भयंकर दर्द हो रहा हो वह भी सही हो जाता है। अब इसे इस तरह से सिर्फ तोड़ के इसमें डाल देना है। देखिए अब यह तेल तैयार हो चुका है। बहुत ही पावरफुल तेल बना है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें, आपको विश्वास हो जाएगा। महंगा महंगा आप ऑयल खरीदते हैं वह मत खरीदें, इसी तेल से लगाएंगे तो आपके हड्डी का दर्द, यहाँ तक कि घुटना घिसा हुआ हो वह भी सही हो जाता है। इस तरह के स्प्रे बोतल में आप भर सकते हैं। आपको कहीं भी दर्द हो रहा हो तो आप इसे लगा सकते हैं, इससे दर्द ख़त्म हो जाता है। हल्का गर्म ही लगाना है, इस तरह से लेके आप इस तरह से लगाइए। कलाई में, कमर में कहीं भी दर्द हो आप लगा सकते हैं। इस जड़ी बूटी का बहुत ही फ़ायदा है, आप गूगल में सर्च करके देख सकते हैं। इससे हड्डी के दर्द बिल्कुल सही हो जाता है। मेरे पैर के घुटने की हड्डी घिस गई थी, अब मैं इसी तेल को इस्तेमाल कर रही थी जड़ी बूटी को, मेरा पैर सही हो गया। मैं सोचती हूँ इसी तरह सभी का पैर सही रहे, सभी का शरीर सही रहे। कहीं भी आपको तकलीफ हो, हड्डी का कोई भी रोग हो, इस तरह से आप हमेशा सुबह शाम दो टाइम लगाएँ इस ऑयल को बना के, आपके हड्डी का दर्द, जो भी हड्डी की समस्या है वह धीरे धीरे सही हो जाएगी। आपकी भी पैर की हड्डी हो या हाथ की हड्डी हो, जहाँ भी दर्द हो रहा हो वह बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। यहाँ तक कि मोच या आपके घुटने की हड्डी घिसी है वह भी सही हो जाएगी, टूटी हुई हड्डी भी वह भी सही हो जाती है। इसके अनेक फ़ायदे हैं, मैं गिना नहीं सकती, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली दोस्तों में शेयर करें ताकि सभी को हेल्प मिल सके। और मेरे चैनल पर नए आए तो चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, मेरा चैनल देखते रहें। बाय।